Hey guys, welcome to wifistudy, changing the view of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy पे। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि आज है संडे और संडे को सुबह वैसे आठ बजे अपनी क्लास होती नहीं है, लेकिन कल हमारी क्लास नहीं हो पाई थी, है ना। कल मैंने आपको बताया था कि कुछ टेक्निकल इशू की वजह से कल का क्लास अपना नहीं हो पाया था सुबह आठ बजे वाला। तो इसलिए हम लोग चाहते हैं कि कल का हमारा जो सैटरडे का क्लास है वो आज कवर कर लें हम लोग। और एज यूजुअल मंडे से जो अपना शेड्यूल होता है जिसके अंदर हम लोग संडे और मंडे दो दिन का न्यूज़पेपर कवर करते हैं, तो वो हम लोग करते रहेंगे जैसे कि हम लोग करते हुए आए, है ना। तो मैं तीन दिन का एक साथ जो है वो न्यूज़पेपर कवर करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है मेरे लिए भी और आप लोगों के लिए भी। इसीलिए जो है मैंने सोचा कि कल का अगर क्लास नहीं हो पाई तो उसको हम लोग आज है जो कि कंटिन्यू करें, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को आवाज़ है जो कि परफेक्टली आ रही होगी। आवाज़ आवाज़ आ रही है परफेक्टली? चलिए, good morning everyone, good morning, good morning everyone. तो हम लोग क्या करने वाले हैं एज यूजुअल दोस्तों, बहुत कुछ है जो कि हम लोग कवर करेंगे, है ना। हमेशा जो अपना सैटरडे का न्यूज़पेपर होता है, सैटरडे के न्यूज़पेपर के अंदर दस से पंद्रह ऐसी न्यूज़ होती है जो कि हमें ओवरऑल अगर मैं बात करूँ तो कवर करना ज़रूरी होती है, तो हम लोग वही करने वाले हैं, ठीक है ना। तो ये सारे के सारे एग्जाम अगर आप इनमें से किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको ये सेशन रेगुलर देखना चाहिए। UPSC, पीसीएस, Defence है, कोई आपके लॉ के एग्जाम है, कोई आपके ssc है, bank है, सभी के लिए सेशन आपके लिए बहुत फ्रूटफुल है। सबसे पहले प्रीवियस डे के क्वेश्चन कवर करेंगे, उसके बाद में आज के कोट ऑफ द डे देखेंगे, उसके बाद में द हिंदू, आज के अपने सारे के सारे न्यूज़पेपर है ही जो अपने कल के थे, मतलब सैटरडे के न्यूज़पेपर कवर कर रहे हैं हम लोग। आज के दिन इतिहास में क्या हुआ, फन फैक्ट, पांच वोकेबलरी, क्विज, ये सब कुछ है जो कि हम लोग कवर करने वाले हैं। सबसे पहले मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था फ्राइडे को कि कौन सी प्लेयर है जो कि दो हज़ार बाईस सीजन के बाद में रिटायरमेंट लेने वाली है, तो वो है अपनी सानिया मिर्जा। कौन से मिनिस्ट्री, मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया climate hazard and vulnerability atlas of India, मैंने आपसे ये पूछा था, तो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस भी आपका सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि कौन से टेनिस प्लेयर को डिपो कर, डिपोर्ट कर दिया गया ऑस्ट्रेलिया से just because of the unvaccinated status, तो ये कौन है, जोकोविक है, तो बी आपका सही आंसर। नेक्स्ट था कि कौन सा फिनोमिना होता है जिसमें रिकॉर्ड नंबर ऑफ लोग अपनी जॉब छोड़ते हैं, रिजाइन करते हैं पेंडेमिक के टाइम पे, तो उसको कहा जाता है द ग्रेट रेजिग्नेशन। तो ये यूएस के अंदर है जो कि अभी रिसेंटली देखने को मिला है। हमारे यहाँ पे रिजाइन देने के लिए जॉब नहीं है, वहाँ पे लोग रिजाइन दे रहे हैं, है ना। तो ये उल्टी कंडीशन है जो कि देखने को मिली है। आगे बात करते हैं पी थ्री, ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने डावोस एजेंडा दो हज़ार बाईस किसके द्वारा प्रपोज किया गया, तो ये हमारे द्वारा ही प्रपोज है जो कि किया गया है, ठीक है। अभय चौधरी बोल रहे हैं गुड मॉर्निंग सर, मेरा एज ट्वेंटी सेवन हो गया है, अभी तक कोई सिलेक्शन नहीं हुआ है। आ, देखो अभय, अगर आप ट्वेंटी सेवन हो चुके हो, अभी तक जॉब नहीं लग रहा है, तो पढ़ाई छोड़नी नहीं है। सबसे बड़ी गल, ये काम नहीं करना है कि चलो सिलेक्शन नहीं हो रहा दो चार साल, एक दो साल से, तीन साल साल से, तो पढ़ाई छोड़ दो। पढ़ाई नहीं छोड़नी है, लेकिन साथ में जॉब स्टार्ट करनी है, है ना। आप चाहो तो सबसे पहले अगर आप अच्छा कंटेंट बनाते हो तो कंटेंट मेकिंग के लिए ट्राई कर लो। अगर आपको लगता है कि कोई और फील्ड है जहाँ पे मुझे इंटरेस्ट है तो उसकी प्रिपरेशन, उसको थोड़ा इम्प्रोवाइज़ करके उस फील्ड में जॉब के लिए अप्लाई कर दो। तो अपना पैरेलली जो है ना जॉब अप्लाई करो, जॉब करो, साथ में पढ़ाई करना सीखो। समझ गए? एक उम्र होने के बाद में आपको अपने काम के साथ पढ़ना सीखना ज़रूरी होता है, है ना। तो इस तरीके से करो, चीज़ें अपने आप अच्छी हो जाएगी। ओके, चलिए ठीक है। और देखो गाइस, होता क्या है, मैं आपको पहले भी कई बार बता चुका हूँ कि आपको कोई स्किल जो है वो ऐड करनी होती है। अगर आप चाहते हो कि नहीं मैं तो पढ़ाई की फील्ड में ही जॉब करना चाहता हूँ, तो आप कोई अच्छा जो पावर पॉइंट होती है ना उसको आप बहुत अच्छा बनाना सीखो, है ना। कैसे अच्छा कंटेंट बनता है, कैसे current affairs के अच्छे क्वेश्चंस बनते हैं, कहाँ से निकालने होते हैं, सोर्सेज क्या क्या होते हैं, तो इस तरीके से काम करना सीखो। कहीं ना कहीं अगर ढाई साढ़े तीन सौ एजुकेशन कंपनी है आज के टाइम पे ऑनलाइन, तो कहीं ना कहीं अप्लाई करोगे तो कुछ ना कुछ हो जाएगा, डोंट वरी। लिंक्डइन यूज़ क्या करो, लिंक्डइन के ऊपर लोगों को रीच किया करो, एचआर को वहाँ पर रिज्यूमे दिया करो, है ना। चलिए आगे बात करते हैं। ये गुरुकुल बैच है जो कि पाँच जनवरी से स्टार्ट हुआ था, जहाँ पे कंप्लीट एससी और वनडे एग्जाम की प्रिपरेशन कराई जाती है। सारे के सारे टीचर्स की क्लासेस आपको यहाँ पे मिल जाएगी। ये कुछ बेनिफिट्स हैं, आपको रेफरल कोड लगाना होता है, ऐप डाउनलोड करके मोबाइल नंबर डाल के यहाँ पे अपना गोल सेलेक्ट कर लो, जो भी आपका एग्जाम का गोल है, चाहे वो हो सकता है यूपीएससी हो, आईआईटी हो, कोई आपका सीडीएस हो, Defence हो, कोई भी एग्जाम हो। प्लस पे जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन पे जाइए, बारह या चौबीस मंथ पे, और नीचे की तरफ यहाँ पे बी एच यू टेन है जो कि आपको लगाना है, ठीक है। और एक बच्चे की एजुकेशन आप smile for all society dot O R G की वेबसाइट पे जाके यहाँ पे स्पॉन्सर है चाइल्ड एजुकेशन पे जाके एक बच्चे को सेलेक्ट करके दे सकते हैं एक पिज़्ज़ा की कॉस्ट पे पाँच सौ रुपये पर मंथ में। आज का कोट ऑफ द डे है whatever you are be a good one. ये अब्राहम लिंकन के द्वारा एक बात बोली गई थी कि आप जो भी हो जैसे भी हो, देखो मुझे मालूम है आज आपकी कंडीशंस आपको लगता होगा बहुत अच्छी नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है। आपकी लाइफ में बहुत सारे फेजेस होते हैं, आपकी पर्सनल हेल्थ होती है, फैमिली होते हैं, फ्रेंड्स होते हैं, है ना, आपका सोशल लाइफ होती है, उसके साथ में एक करियर होता है। सबसे इंपॉर्टेंट है करियर आपका, लेकिन yes it is one of your one of the part of your life, it is not a it is not a life, it is a part of your life. तो आप जहाँ पर भी है, जैसे भी हो, कैसे भी कंडीशन के अंदर हो, always always be a good one, है ना। अपने आप को इम्प्रूव करो, लोगों के लिए अच्छा करने की कोशिश करो। जितना खुश आप रहोगे उतना ही अच्छा परफॉर्म है जो कि आप अपनी लाइफ के अंदर अपने एग्जाम में है जो कि करोगे। और ये आपको फिगर आउट करना होता है कि कैसे जो है मैं अपनी लाइफ में कहाँ पर कॉन्ट्रीब्यूट कर सकता हूँ, ठीक है। एक बच्चा बोल रहा है सर आज तो संडे है। हाँ मुझे मालूम है शिवा, आज संडे है, लेकिन कल हमारी क्लास नहीं हो पाई थी इसलिए हमने आज कवर किया है, ठीक है। आज हम लोग क्लास कवर कर रहे हैं। चलिए तो सबसे पहले बात करते हैं अमर जवान ज्योति की, जो कि मर्ज कर दिया गया वॉर मेमोरियल के साथ में। इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। इसके अलावा नितिन गडकरी जी ने बोला है कि जल्दी ही लोग इंफ्रा प्रोजेक्ट के अंदर भी इन्वेस्ट कर पाएंगे। आपको मालूम नहीं होगा, लेकिन क्या होता है कि जैसे कि आपके म्यूचुअल फंड है जिसमें आप कंपनीज में पैसा लगाते हो, है ना, वैसे ही <clears throat> आप कोई भी नई कंपनी आती है तो उसके आईपीओ में इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग जो होती है उसमें पैसा लगाते हो। तो ऐसे बहुत सारे तरीके होते हैं, बहुत जगह पे जो है वो इन्वेस्टमेंट किया जाता है। ऐसे ही दोस्तों बाहर की कंट्रीज़ में क्या होता है कि जैसे कि मान लीजिए कि कोई बड़ा घर है, उसमें सौ लोगों ने इन्वेस्टमेंट कर दिया, उसको रेंट पे दे दिया, है ना, तो यहाँ पर भी इन्वेस्टमेंट लोग इस तरीके से करते हैं और जो कि डिवाइड हो जाता है सौ लोगों के बीच में। तो इंफ्रा प्रोजेक्ट के ऊपर भी अब कोई बड़ा प्रोजेक्ट है, मालूम है कि इसके ऊपर प्रॉफिट होगा, है ना, गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट है तो लोग उसमें पैसा लगाते हैं। इस तरीके से काम होता है। हमारे यहाँ पे भी जल्दी ऐसा हो जाएगा, ऐसा गडकरी जी के द्वारा कहा गया है। उत्पल पर्रिकर, उत्पल पर्रिकर मालूम है कौन है? ये मनोहर पर्रिकर के बेटे हैं। उनको इस बार टिकट नहीं दिया गया गोवा इलेक्शन के अंदर। ठीक है गाइज, इसके अलावा यहाँ पे स्टार्टअप की फंडिंग को लेकर बताया गया, इसके बारे में बात करेंगे। पैंतीस पाकिस्तानी बेस्ड यूट्यूब चैनल है जिनको बैन कर दिया गया, मिस इन्फॉर्मेशन है जो कि ये, ये जो है डाल रहे थे। इसके अलावा प्राइवेट ऑफिसर्स को पचास परसेंट स्टाफ को अलाउ करने के लिए यहाँ पे बोल दिया गया है। तो ये आपका पूरा का पूरा फ्रंट पेज है, समझ गए मेरी बात। यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है वो ये वाली न्यूज़ और ये वाली न्यूज़, ये दो न्यूज़ है जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, एक बार वीडियो को शेयर कर देना गाइज, बहुत लोगों को पता ही नहीं है कि आज संडे को क्लास है। ठीक है, एक बार जो है एक बार वीडियो को शेयर कर देना व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, सब जगह पे, लोगों को पता ही नहीं है कि आज क्लास भी है मतलब। चलो ठीक है, सबसे पहले बात करते हैं अमर जवान ज्योति को लेकर। देखो ये भी बहुत कंट्रोवर्शियल हो गया अभी, क्योंकि सरकार ने क्या किया है, अमर जवान ज्योति को जो है वो मर्ज कर दिया वॉर मेमोरियल के साथ में। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे अपोजिशन के जो लीडर्स हैं, जो कांग्रेस के लीडर्स हैं, उनके द्वारा काफ़ी प्रोटेस्ट है जो कि इस बात का अपोज है जो कि इस बात का किया गया है। आइकॉनिक अमर जवान ज्योति जो कि इनॉग्रेट किया गया था 1971 के लिबरेशन वॉर ऑफ बांग्लादेश के बाद में, इंदिरा गांधी जी के द्वारा उसको फ्राइडे को रिमूव कर दिया गया और मोदी जी के द्वारा अनाउंस किया गया कि हम इसको यहाँ पे कंस्ट्रक्शन करेंगे, किसका, सुभाष चंद्र बोस का, और है ना, इसको हम लोग अमर जवान ज्योति को क्या कर रहे हैं, वॉर मेमोरियल के साथ में मर्ज है जो कि कर रहे हैं। ठीक है, तो दोनों के बारे में पढ़ेंगे, अमर जवान ज्योति कब बनाया गया, वॉर मेमोरियल के बारे में भी पढ़ेंगे, दोनों के बारे में एक बार देखेंगे हम यहाँ पे। तो अमर जवान ज्योति जो है कि एक इंडियन मेमोरियल है जो कि कंस्ट्रक्ट किया गया था इंडो पाक वॉर 1971 की हुई थी ना, जहाँ पे हमने नब्बे हज़ार पाकिस्तानी सोल्जर्स को घुटने पे टिका दिया था, है ना, इंस्ट्रूमेंट ऑफ सरेंडर है जो कि हमने साइन करवाया था। ओके, तो इसके अलावा यहाँ पे हमारे जो जवान शहीद हुए थे, जो अननोन सोल्जर्स थे दोस्तों इंडियन आर्मी फोर्सेस के, जिनकी मृत्यु हो गई थी वॉर के टाइम पे, तो अमर जवान ज्योति के अंदर क्या है, एक मार्बल बना रखा है, है ना, एक पेडेस्टल है और उसके ऊपर कैनोटॉफ बना रखा है, है ना, उसके ऊपर गोल्ड चार साइड है जो कि यहाँ पे दिखा रखा है, और एक बंदूक है, उसके ऊपर हेलमेट है जो कि रखा रखा है। ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं आपको इसकी फोटो दिखा दूंगा अभी। तो दो प्लेसेस के ऊपर आज के टाइम पे मेमोरियल है जो कि देखने को मिलता है। एक तो बनाया गया 1971 में, जो कि इंदिरा गांधी जी के द्वारा 1972 में इनॉग्रेट किया गया, है ना। ये कहाँ पर है, इंडिया गेट के ऊपर है, राजपथ के ऊपर, दिल्ली के अंदर। सेकंड, अभी रिसेंटली दोस्तों एक और नेशनल वॉर मेमोरियल एक और बनाया गया ऑनर करने के लिए सभी मार्टियर को इंडियन आर्म फोर्सेस के, जिनके नाम गोल्डन लेटर्स में यहाँ पे लिखे हुए हैं। ठीक है, इसके अलावा इसको दूसरे वाले को 2019 में इनॉग्रेट किया गया, किसके द्वारा, मोदी जी के द्वारा।
ठीक है, मोदी जी के द्वारा 25 फरवरी को, और अमर जवान ज्योति के वहाँ पे दोस्तों लाइट भी जो है जलाई गई। तो अभी रिसेंटली क्या किया गया है, दो तीन दिन पहले ही अमर जवान ज्योति को मर्ज कर दिया गया है नेशनल वॉर मेमोरियल, क्योंकि दोनों को ही मोटिव जो है वो एक ही बताया गया है कि दोनों मार्टियर को ऑनर करने के लिए जो है हमारे उनके लिए बनाया गया, इसीलिए इसको मर्ज करने के लिए बोला गया है। साढ़े सात बजे वाली जो क्लास है अनिल कुमार, वो मंडे से होगी, यानी कि कल होगी अपनी वो वाली क्लास। ये देख सकते हो आप, इसके बारे में बात कर रहे हैं। ये अमर जवान ज्योति है और ये रिसेंटली नया है जो कि यहाँ पे बनाया गया, ये अमर जवान ज्योति है। ठीक है, तो मैंने जैसे कि आपको बताया, एक तो 1971 में और एक 2019 में, दो बनाए गए, एक इंडिया गेट और एक वॉर मेमोरियल। तो अब दोनों को मर्ज कर दिया गया है। चलिए आगे बात करते हैं स्टार्टअप्स को लेकर। तो स्टार्टअप ने दोस्तों 24 बिलियन डॉलर की फंडिंग है जो कि 2021 में रेस करी है। ये दो गुना ज़्यादा है अगर मैं प्री कोविड लेवल से बात करूँ तो। समझ गए मेरी बात? जैसे कि 2019 की अगर मैं बात करूँ, 20 में कोविड आया था, 19 की अगर मैं बात करूँ तो उससे 2021 के अंदर दो गुना ज़्यादा फंडिंग है जो कि मिली है, ऐसा नैसकॉम के द्वारा दोस्तों बताया गया है। तो India tech startup ecosystem year of the titans ये टाइटल दिया गया, जिसमें 2250 स्टार्टअप्स 2021 में एड ऑन हुए, जिसमें से 600 तो दोस्तों प्रीवियस ईयर ही है जो कि एड ऑन हुए हैं। 24 बिलियन डॉलर की फंडिंग है जो कि यहाँ पे ली गई है। ठीक है, अगर मैं 2020 की बात करूँ तो ती, तीन गुना ज़्यादा डील है जो कि यहाँ पे हुई है 100 मिलियन डॉलर की। ओके, तो इन्वेस्टर्स का जो कॉन्फिडेंस है ना, वो भारतीय जो स्टार्टअप्स है, जो जो को फाउंडर्स है, उनके ऊपर काफ़ी देखने को मिला है। एक्टिव एंजल इन्वेस्टर्स 2400 से भी ज़्यादा है जो कि रिस्क लेने को तैयार है। देखो स्टार्टअप्स क्या होता है, 70% फेल होते हैं हमेशा, यानी कि अगर मान लीजिए आपने 10 स्टार्टअप में पैसा लगाया तो मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है कि 7 स्टार्टअप तो हमेशा फेल है जो कि वेरी फर्स्ट ईयर के अंदर हो जाएंगे। उसके अलावा जो 3 साल के अंदर और 2 स्टार्टअप फेल हो जाएंगे, तो 10 में से आप ये मान सकते हो कि एक ही स्टार्टअप है जो कि चलता है आगे तक। ठीक है, इसके अंदर एफडीआई का इन्फ्लो जो है वो यूएसए से भी काफ़ी देखने को मिला है। यूएसए जो है वो लीडिंग सोर्स है हमारे लिए जो कि एफडीआई का स्टार्टअप्स के अंदर रहा है। वर्ल्ड वाइड इन्वेस्टमेंट जो है वो भी ग्रो हुआ है, ऐसा नहीं इंडिया में हुआ है, पूरी दुनिया के अंदर हुआ है। 50% डील, डील जो हुई है उसके अंदर कहीं ना कहीं एक इंडियन डोमिसाइल इन्वेस्टर भी देखने को मिला है। 6 बिलियन डॉलर जो है वो पब्लिक ऑफरिंग के द्वारा, आईपीओ के द्वारा 11 स्टार्टअप ने जो है वो रेस करे हैं। ठीक है गाइस, तो ये यहाँ पे दोस्तों जानकारी है जो कि दी गई है। अभी तक अगर मैं टोटल इंडियन स्टार्टअप इकोसिस्टम की बात करूँ तो अगर आप देखोगे तो 80 से भी ज़्यादा कंपनी हमारे इंडिया में यूनिकॉर्न बन चुकी है। यूनिकॉर्न का मतलब होता है एक बिलियन डॉलर, यानी कि 7000 करोड़ से ज़्यादा की वैल्यूएशन किसी भी कंपनी की, जिसमें से 80 में से अगर आप देखोगे तो 40 तो आपको सिर्फ 2021 के अंदर ही बनी है।
समझ गए? तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। टोटल अगर वैल्यूएशन देखोगे तो टोटल वैल्यूएशन इनकी काफ़ी दो सौ ढाई सौ बिलियन डॉलर तक है, जो कि आज के टाइम पे पहुंच जाती है। ठीक है, तो ये बात आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। जिसके अंदर अगर मैं बात करूँ तो आप देख सकते हो banking, फाइनेंशियल सर्विसेज, एजुकेशन बहुत बड़ा सेक्टर उभर के आया है, इंश्योरेंस है, है ना, रिटेल है, retail tech, food tech, supply chain, okay, ये सब चीज़ें हैं जो कि लॉजिस्टिक्स है, मोबिलिटी है, ये सब चीज़ें हैं जो कि इसके अंदर देखने को मिली है। ठीक है, चलिए just give me a second. ठीक है, चलो आ, देखो सुबह पाँच बजे वाली और सुबह साढ़े सात बजे वाली जो क्लास है आपकी वो होगी कितने बजे? आ, कल होगी है, कल मंडे है ना, कल है जो कि हम लोग आज वैसे संडे को होती नहीं है, लेकिन को कल वाला न्यूज़पेपर रह गया था इसलिए मैंने करवाई है, है ना। मोहम्मद फैज़ बोल रहे हैं यूट्यूब ग्रो करना भी एक स्टार्टअप है आई थिंक। हाँ बिल्कुल, अगर यूट्यूब, अगर आपका चैनल बड़ा है तो इसका मतलब आपके पास में डिस्ट्रीब्यूशन बड़ा है, डिस्ट्रीब्यूशन बड़ा है तो इसका मतलब फिर आपके पास में ऑडियंस भी है, और जो भी आपकी ऑडियंस है जिनकी उनकी रिक्वायरमेंट है उसको फुल फ्लैश, फुल फ्लैश कर सकते हो, है ना। चलिए आगे बात करें तो ये वाली बात हो गई है। और जॉब क्रिएशन की बात करें तो जॉब क्रिएशन भी काफ़ी अच्छा खासा है जो कि स्टार्टअप्स के द्वारा देखने को मिला है। पेज नंबर आठ के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे अमर जवान ज्योति है, यहाँ पे ढाई सौ ढाई हज़ार राइफल जो है वो जो है एक्सप्लोजिव वो सीज करे गए आसाम राइफल्स के द्वारा, है ना। तो ये यहाँ पे बताया गया है। इसके अलावा यहाँ पे जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो यूनेस्को की एक न्यूज़ इंपॉर्टेंट है कि हम लोग रूट ब्रिज को भी दोस्तों टैग है जो कि करना चाहते हैं यूनेस्को के अंदर। यार मैं फोटो लगाना भूल गया इसके अंदर। एक्चुअली में आपने देखा होगा ना मेघालय के अंदर कि इस तरीके से एक रूट ब्रिज है, है ना, जो पेड़ की रूट है ना उससे डबल डेक ब्रिज जो है वो बना रखा है, लोग इसके ऊपर जो है वो आते जाते हैं। मैं पहले कई बार फोटो दिखा चुका हूँ वैसे आपको, याद है आपको? याद होगा बिल्कुल, है ना। तो इस तरीके से डबल डेक ब्रिज है, रूट ब्रिज बोलते हैं जिसको अपन। तो ये मेघालय के अंदर जो चेरापूंजी महेश्वरम है ना, उसी के पास में आपको देखने को मिलता है। तो हमारा जो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है उसने क्या बोला है कि कई सारे ग्रीन रूल्स है जो कि जारी करे हैं लिविंग रूट ब्रिज के लिए, जो कि मेघालय में उसको हम लोग चाहते हैं यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग है जो कि देना चाहते हैं। तो कॉनरेड संगमा उन्होंने भी दोस्तों यहाँ पे बोला कि पचासवां साल है मेघालय का, तो उसके अंदर लिविंग रूट ब्रिज को एक सस्पेंशन ब्रिज है जो कि रूट के माध्यम से दोस्तों बनाया गया है, है ना। रिवर के ऊपर से लोग हैं जो कि इसके ऊपर से जा सकते हैं, मतलब बहुत ही अमेजिंग चीज़ है यार।
ठीक है। और जेड एस आई के जो डायरेक्टर है उनका नाम है दृष्टि बैनर्जी। तो उन्होंने डाइवर्सिटी और जो हेल्थ कार्ड है उन सबको यहाँ पे शोकेस करने के लिए इसके बारे में बोला है कि इसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट होना बहुत ज़रूरी है। तो ये जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया इसके ऊपर काम कर रहा है, जो कि 1916 के अंदर है जो कि बना था, है ना। गवर्नमेंट की एक एजेंसी है, एनिमल टैक्सोनॉमी कंजर्वेशन इसका काम करता है। कोलकाता में हेडक्वार्टर है। दृष्टि बनर्जी अभी इसकी डायरेक्टर है। मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट फॉरेस्ट और क्लाइमेट चेंज के अंडर में ऑर्गेनाइजेशन काम करती है। समझ गए? हाँ, दिखाई थी मैंने फोटो जिसके ऊपर मैं भी था, वही वाली। हाँ बिल्कुल सही जा रहे हो। ठीक है, यूनेस्को के बारे में बात करें तो 1945 में फॉर्मेशन हुआ, पेरिस के अंदर हेडक्वार्टर है। डायरेक्टर जनरल कौन है अभी? ऑन्ड्रे, ऑन्ड्रे अजावेडे अजोले है जो कि अभी इसके हेड बने हुए हैं। यूनेस्को की अगर मैं बात करूं दोस्तों तो आप सभी को मालूम ही है कि पूरी दुनिया के वर्ल्ड हेरिटेज को कंजर्व करने का काम करता है। देखो यूनेस्को का काम क्या है कि कोई भी ऐसी चीज़ दुनिया में जो कि बहुत ही सिग्निफिकेंट इंपॉर्टेंट होती है, है ना, कोई हिस्ट्री की कोई ऐसी चीज़ है या फिर बहुत ही यूनिक है जिसमें एजुकेशन, तो हम चाहते हैं यूनेस्को कि उनको कंजर्व करके रखे ताकि पूरी दुनिया के अंदर एक दूसरे कल्चर को जान सके, इतिहास को जान सके, टूरिज्म को बढ़ावा दे सके, है ना, एजुकेशनल लाइन के ऊपर, साइंटिफिक लाइन के ऊपर, कल्चर लाइन के ऊपर, है ना। तो अगर हम लोग पूरी दुनिया में किसी भी देश में अगर आप जाते हो तो सबसे पहले जो है वो यूनेस्को की हेरिटेज साइट को ही घूमती है दुनिया। अगर कोई भी फॉरेनर अगर जयपुर आएगा तो सबसे पहले क्या देखेगा, उसको मालूम है यूनेस्को साइट है जयपुर के अंदर, हिल फोर्ट्स ऑफ राजस्थान में हिल फोर्ट है जयपुर के अंदर, तो वो वही घूमने जाएगा, है ना। तो इस तरीके से बताया जाता है पूरी दुनिया की इंपॉर्टेंट जगह को कंजर्व करके ताकि टूरिज्म वहाँ पे बढ़ावा मिले। समझ गए? तो 1945 में इसका एस्टैब्लिशमेंट इसीलिए किया गया था। सबसे पहली साइट जो हमारे इंडिया में यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इंक्लूड करी गई वो है Ajanta caves, Ellora caves, Agra fort, Taj Mahal, ये सब। अजंता केव्स आपको मालूम ही है 700 सालों के अंदर है जो कि बनी है, कोई एक डायनेस्टी नहीं, डायनेस्टी आती गई बनाती गई, है ना। यहाँ पे बुद्धिज्म के ऊपर केव्स है जो कि बना रखी है। उसी प्रकार से अलोरा के अंदर बुद्धिज्म, हिंदुइज्म और साथ में जैनिज्म, तीनों के ऊपर केव्स है और राष्ट्रकूट डायनेस्टी को मेजर क्रेडिट है जो कि जाता है। उसी प्रकार से आगरा फोर्ट है, ताजमहल है, इन सबको 1983 के अंदर सेशन में इंक्लूड किया गया था। लास्ट साइट अभी कौन सी है? धोलावीरा है जो कि गुजरात की 2021 के अंदर है जो कि एड ऑन करी गई। समझ गए? तो अगर आप देखोगे और महाराष्ट्र के पास में मैक्सिमम साइट है अभी पाँच छः पाँच के आसपास। हमारे देश में 40 टोटल साइट है वर्ल्ड हेरिटेज साइट, जिसमें से 32 तो कल्चर है, 7 नेचुरल है और एक है जो कि मिक्स है जिसको हम लोग काजीरंगा, हमारे कंचनजंगा है जो कि मिक्सड है। और पूरी दुनिया में छठे नंबर की largest UNESCO world heritage sites हमारे यहाँ पे देखने को मिलती है। नंबर 1 पे है दोस्तों इटली, सेकंड के ऊपर है चाइना, उसके बाद जर्मनी, फ्रांस, इस तरीके से आते हैं और छठे नंबर के ऊपर है हम लोग।
कार्तिक बोल रहे हैं सर अजंता गए थे, बंद था, इतनी दूर गए थे। तो कार्तिक पहले पता करके जाना चाहिए ना, इतनी दूर पहुंच भी गए, वहाँ पे बंद भी मिला। <laughs> बहुत गंदी चोट हुई आपके साथ। चलो कोई बात नहीं, एक बार वीडियो शेयर कर देना गाइज अपने व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, सब जगह पे। अभी कुछ टाइम पहले जयपुर का जो वर्ल्ड सिटी है, जयपुर जो पुराना जयपुर है जिस है ना, जो कि राजा जयसिंह के द्वारा बनाया गया था, उसको भी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सिटी में इंक्लूड किया गया है, है ना। 1727 के अंदर जयपुर का फॉर्मेशन किया गया था। उसके अलावा रमप्पा टेम्पल है तेलंगाना के अंदर, अभी इसको भी इंक्लूड किया गया। और 40वां हमारी जो साइट है वो है धोलावीरा, गुजरात के अंदर, इंडस वैली की साइट है, ठीक है। चलिए अगर आप देखोगे यहाँ पे स्टेट के हिसाब से तो मैक्सिमम आपको राजस्थान के अंदर भी 4 देखने को मिलती है। अगर आप देखोगे तो महाराष्ट्र 5 वाला है, गुजरात में भी 4 हो चुकी है, है ना। तो राजस्थान, महाराष्ट्र और गुजरात ये मैक्सिमम राज्य है जहाँ पे साइट आपको देखने को मिलती है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं पेज नंबर 10 की तरफ। पेज नंबर 10 की बात करें तो केसेस 3.25 लाख के आसपास है जो कि देखने को मिले। यूपी के अंदर दोस्तों एक डेड मैन जो है ना उसको भी 2 डोज लग गई। <laughs> पता नहीं कौन सा डॉक्यूमेंटेशन है जो कि किया गया, बहुत ही अजीब बात है। एक आदमी ने 10 वैक्सीन लगवा ली थी, मालूम है आपको, एक बुजुर्ग आदमी 70-80 साल का, उसको भाई को पता नहीं ऐसे क्या मज़ा आया मतलब कोविड वैक्सीन लगवाने में, उसने 10-10 वैक्सीन लगवा ली। एक डेड मैन है उसको सेकंड डोज लग गया है, है ना। और कुछ टाइम पहले तो वैक्सीनेशन का नंबर दिखाने के लिए, बढ़ाने के लिए यूपी के अंदर अजीबो गरीब जो है उनके नाम के ऊपर भी वैक्सीन लग गई थी। सनी लियोनी को यूपी में वैक्सीन लग रही है, मोदी जी भी यूपी में वैक्सीन लगवा रहे हैं, अजीब अजीब नाम के ऊपर रजिस्ट्रेशन किया हुआ था। <laughs> ठीक है, यहाँ पे एक नया रूल आया उसके बारे में बात करेंगे, वन हैंड बैग को लेकर। ओके, इसके बारे में बात करेंगे। यहाँ पे कुछ भी नहीं है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन नॉलेज के लिए आपके लिए ज़रूरी है कि आपको पता होना चाहिए। अभी क्या होता है देखो, फ्लाइट के अंदर, हमारे डोमेस्टिक फ्लाइट में है ना, इंडियंस एट एयरपोर्ट में आपको दो बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाता हूँ, है ना, और एक फॉरेनर्स दिखाता हूँ। क्या होता है कि मान लीजिए आपके पास में 2-3 लगेज है और आपको <clears throat> मान लीजिए इंडिया से कहीं बाहर जाना है, कहीं पे भी ले लो, कहाँ जाओगे बताओ बाहर, थाईलैंड ही ले लो यार आप, ठीक है। चलो इंडियन सबसे पहले यहीं जाता है, हर किसी के इंडियंस के पहला ठप्पा बाहर का थाईलैंड होता है, तो चलो है ना। अब क्या होता है हमारे यहाँ पे, जैसे कि एक आदमी जो है वो 2-3 बैग लेके आया है। अब क्या तरीका क्या होता है कि आप एक बैग तो जो है वो अंदर ले जाओ फ्लाइट में, जो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जिसमें लैपटॉप है ऐसा कुछ, और बाकी जो 2-3 बैग एक्स्ट्रा है ना उनको आप अपने लगेज के अंदर, जो लगेज होता है ना जहाँ पे अलग से जाता है, उसके अंदर जो है वो डाल के लेके जाओ। ये सिंपल तरीका होता है। हमारे इंडियंस की आदत क्या होती है, जितना सामान है ना उतना साथ में लेके जाओ।
तो जो फ्लाइट के अंदर जो सामान रखने की जगह होती है ना, उसके अंदर घुसा घुसा के कोने कोने के अंदर जो है वो भर देते हैं एकदम। और बाहर जा रहे होते हैं, कहीं पे भी जा रहे होते हैं ना, तो इतना बड़ा बक्सा लेके जाते हैं जैसे कि कोई ज़िंदगी भर के लिए बाहर जा रहे हैं। जबकि इसमें से फिफ्टी परसेंट सामान में आपके लगेज में वो इंपॉर्टेंट चीज़ें होती नहीं जो कि आपको कैरी करने की ज़रूरत है। इतना बड़ा बक्सा भर के लेके जाएंगे ना, ऐसा लगता है कि पता नहीं कोई पूरा परिवार ही जा रहा है क्या कोई। और उसको भी लगेज में नहीं भेजेंगे, उसको भर देंगे अंदर, है ना। और जब पता लगता है ना कि लगेज में ज़्यादा जाने पे पच्चीस किलो से ज़्यादा जाएगा तो पैसा लगेगा, तो फिर जो है एक आदमी पकड़ेंगे जिसका कम लगेज है, भाई साहब मेरा सामान डाल दो ना आपके वाले बैग में। ऐसा मेरे साथ होता है इसलिए बता रहा हूँ, है ना। एक गुजराती फैमिली थाईलैंड से, कहाँ से, इंडोनेशिया से वापस आते वक्त मेरे को अपना तो छोटा सा सामान होता है, अपने तो एक बैग होता है उसी में अपन सात दिन निकाल लेते हैं, है ना। और वो सामान भर रखा है उसके अंदर खाने पीने का, अटरम शटरम भयंकर, है ना। एयरपोर्ट पर सस्ती अल्कोहल भी मिलती है, वो भी भर ली है सब। और जब वेट किया तो वेट ज़्यादा हो गया, अब इसका मतलब पैसा लगेगा। तो मेरे पास आके, भाई साहब आपके पास लगेज नहीं है, आपके डाल दो ना बैग में। मैंने कहा यार अंकल मेरे को और आप इस <laughs> दस मिनट मेरे और चक रहे हो आप बिन बात ही। मैंने कहा चलो ठीक है यार कर देते हैं हेल्प, वरना इनके पैसा लगेंगे। तो मेरे नाम से वो लगेज थोड़ा सा एक्स्ट्रा चेक करवा के, है ना, वो लेके आया। फिर उनको वापस हैंड ओवर किया एयरपोर्ट के ऊपर। मैं कहा ले यार आपका सामान वापस। और अगर आप देखोगे बाहर के लोगों को तो बहुत ही कम लगेज होता है, और वो भी हैंड क्या है अंदर, तो फ्लाइट के अंदर तो एक बैग लेके जाते हैं। मतलब हमारी आदत होती है पूरा भर दो बस अंदर एक बार, है ना, जितना हो जाए साथ में लेके चले जाओ। <laughs> तो ऐसा होता है मतलब। <laughs> तो इंडियन सेट एयरपोर्ट का एक बहुत अच्छा वीडियो बन सकता है ये वाला एक, है ना। ऐसा मुंह बनाते हैं ना फॉरेनर लोग देख के कि इंडियंस हमारे इतने, इतने हमारे कई सारी फैमिली देखता हूँ ऐसा एयरपोर्ट में एनालिसिस करता हूँ <coughs> कि वो मुंह बनाते हैं वो फॉरेनर्स कि अरे कितना सारा सामान लेके जा रहे हैं मतलब। <laughs> चलिए आगे बात करते हैं पेज नंबर ग्यारह, है ना। तो पेज नंबर ग्यारह की बात करें तो यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों म्यांमार को लेकर, ये वाली इंपॉर्टेंट बात है। इसके अलावा तो यश यूएस, रशिया और यूक्रेन का तो मुद्दा चल ही रहा है, है ना, ये भी बढ़िया अपना टाइम पास चला रहे हैं दुनिया के अंदर। यहाँ पे सऊदी ने दोस्तों वापस से स्ट्राइक कर दी और सत्तर लोगों को यमन के अंदर जो है वो उड़ा दिया। <clears throat> इनके ऊपर इनकी भी आपस में जो है काफ़ी टाइम से फाइटिंग फाइटिंग खेल रहे हैं लोग। चलिए, तो ऑयल मेजर कंपनी एक टोटल एनर्जीज और एक यहाँ पे शेवरॉन कॉर्पोरेशन करके, उन्होंने दोस्तों मेजर गैस प्रोजेक्ट है जो कि म्यांमार में चला रखे थे, उन्होंने विड्रॉ कर लिया दोस्तों इस कंट्री से, क्योंकि ह्यूमैनिटेरियन सिचुएशन जो है इस कंट्री में बहुत ही खराब है। आपको मालूम है डेमोक्रेसी तो हो चुकी है यहाँ पे, टाटा बाय बाय गया, बाय बाय एकदम, है ना। और यहाँ पे आ चुके हैं दोस्तों, यहाँ पे कौन, म्यांमार के मिलिट्री लीडर, वो यहाँ पे रूल कर रहे हैं। तो मिलिट्री तो मिलिट्री के हिसाब से रूल करती है, आपको मालूम ही है, है ना। डेमोक्रेसी होना बहुत ज़रूरी है एक आम आदमी के लिए। अब यहाँ से कई सारे जो लोगों ने इन्वेस्टमेंट किया था, कई सारी कंपनी जो कि यहाँ पे काम कर रही थी, सब लोग जो है धीरे धीरे इस देश को टाटा बाय बाय कर रही है। तो आपसे एग्जाम में पूछेंगे कि कौन से देश में से recently major oil giant company ने ह्यूमन राइट के वायलेशन की वजह से उस कंट्री के को ड्रॉप कर दिया, छोड़ दिया, निकल गए वो वहाँ से। तो ये एग्जाम में सवाल बनता है आपसे, तो आपको पता होना चाहिए कि म्यांमार के अंदर ये काम है जो कि हो रहा है, क्योंकि ये जो ऑयल कंपनी है ना, कोई छोटी मोटी ऑयल कंपनी नहीं है, बहुत ही बड़ी ऑयल कंपनी है।
समझ गए? तो धीरे धीरे यहाँ से कई कंपनी है जो कि टाटा बाय बाय कर रही है। सुजुकी को यहाँ पे चार साल की सज़ा हो चुकी है, आपको मालूम है, है ना। इसके अलावा दोस्तों हमारे भी कई सारी कंपनी थी, अडानी भाई साहब भी यहाँ पे बहुत बड़ा बिजनेस कर रहे थे और अडानी के अंदर कई सारे यूरोपियन कंपनीज का इन्वेस्टमेंट भी था। तो पहले तो यूरोपियन कंपनी ने हाथ खड़े कर दिए कि हम यहाँ पे इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे, अडानी जी तब भी कंटिन्यू रहे। तब बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हुआ, शेयर मार्केट में डाउन हो गए वैल्यू। उसके बाद समझ में आई कि नहीं, पीछे हट जाना चाहिए। तो अडानी पोर्ट जो था उसने भी स्क्रैप कर दिया म्यांमार के कंटेनर टर्मिनल प्लान को। अदरवाइज ये तो मिलिट्री के साथ में बढ़िया जो है वो काम वाम चला रहे थे। अगर आप देखोगे नॉर्वे की कंपनी टेलीनॉर, उसने भी दोस्तों अपने स्टेक को बेच दिया म्यांमार की कंपनी को और वो भी टाटा बाय बाय हो गई। इस तरीके से काफ़ी सारी कंपनी है जो कि अभी एग्जिट ले रही है। इसके अलावा कल के सैटरडे के न्यूज़पेपर की बात करूँ, इंडियन एक्सप्रेस और फाइनेंशियल एक्सप्रेस की, तो कुछ खास न्यूज़ नहीं है, वही कॉमन है। जनसत्ता की बात करें तो जनसत्ता के अंदर भी इंपॉर्टेंट जो है वो ये है ऑस्कर की दौड़, ऑस्कर को लेकर, ठीक है। देखो आपको मालूम होगा कि ऑस्कर अभी हमारी किसी भी मूवी ने आज तक ऑस्कर नहीं जीता है, है ना। पहले ये ज़रूर है कि हम लोग फाइनल में ज़रूर पहुँचे, फाइनल के अंदर पहुँचने वाली हमारी आज तक तीन ही मूवीज़ है, है ना। मूवी मेकर्स को पता नहीं क्या हो गया है। तो मूवी मेकर्स की बात करूँ, सबसे पहले मदर इंडिया थी दोस्तों। उस ज़माने में यार क्या मूवी बनाई थी मदर इंडिया, है ना। अगर आपने मदर इंडिया मूवी नहीं देखी है तो मेरी रिकमेंडेशन है, देखिएगा, बहुत ही अमेजिंग मूवी है। और उस ज़माने में जब ये मूवी आई थी तो सारे देशों के प्रधानमंत्रियों ने, है ना, हमारे देश के प्रधानमंत्री को फ़ोन किया था और वुमेन एम्पावरमेंट के ऊपर जाना था कि यार आपके देश की महिलाएं इतनी पावरफुल, इतनी ज़्यादा डेडिकेटेड और इतनी इतनी ज़्यादा सेक्रीफाइस करने वाली और उसके बाद में भी लड़ने वाली कैसे है, है ना। तो 1957 में दोस्तों ये मदर इंडिया मूवी आई थी और बहुत ही एपिक ड्रामा पिक्चर मानी जाती है। महबूब खान ने उनके द्वारा बनाई गई थी। इसमें नरगिस थी, सुनील दत्त थी, राजेंद्र कुमार थे और राजकुमार भी थे I guess, ठीक है। तो एक्चुअली के अंदर क्या महबूब खान ने है ना 57 से पहले 1940 में भी इस प्रकार की मूवी बनाई थी, लेकिन उसको ज़्यादा रिकग्नाइजेशन नहीं मिला था। उस मूवी का नाम था औरत नाम से। उसके अंदर भी पावर्टी में किस तरीके से गांव की महिला जो है वो रहती है, कैसे काम करती है अपने हस्बैंड की स्ट्रगल के अंदर, कैसे बच्चों को बड़ा करती है, सर्वाइव करती है। जो मनी लेंडर होते हैं जो कि पूरा अनाज अपने घरों में भर लेते हैं, फिर गरीबों का है ना परेशान करते हैं, तो वो यहाँ पे एक ड्रामा है जो कि इसके अंदर बताया गया था, समझ गए। उस ज़माने में ये मूवी जो बनी थी ना, इस मूवी बनी थी साठ लाख रुपए के अंदर, मतलब छः मिलियन रुपए के अंदर ये मूवी बनी थी और इस मूवी ने अस्सी मिलियन रुपए है जो कि कमाए थे। सोचिए, अच्छी मूवी बहुत अच्छा पैसा कमाती है, ये लोगों की गलतफहमी है कि वो नहीं कमाती, ठीक है। ये तो है पहली मूवी के बारे में। दूसरी दोस्तों आई फिर आपके सलाम बॉम्बे। ये एक और दोस्तों बहुत ही अमेजिंग पिक्चर है, ये भी आपने नहीं देखी होगी, मुझे गारंटी से बता रहा हूँ। सलाम बॉम्बे दोस्तों इरफान खान साहब की हमारी पहली मूवी है जिसमें छोटा सा रोल था। ये मूवी के अंदर जब शूटिंग तो थोड़ा इरफान खान की बड़ी हुई थी, लेकिन उनका रोल काट दिया गया था क्योंकि इतना ज़रूरी नहीं था। तो रोने लग गए थे इरफान खान साहब सलाम बॉम्बे के अंदर, क्योंकि पहली मूवी के अंदर छोटा सा रोल मिला था, बहुत ही छोटे थे। फिर उसके टाइम पे मीरा नायर ने उनको बोला था कि तुम लोग, तुम बहुत बड़े एक्टर बनोगे, सब्र रखो, पेशेंस रखो, पेशेंस बहुत बड़ी चीज़ है। तो उसके बाद फिर आपको मालूम है इरफान खान साहब आज हमारे बीच में नहीं, लेकिन बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही अमेजिंग एक्टर रहे हैं, मतलब, है ना। तो पूरे दुनिया में जाने जाते हैं अपने एक्टिंग स्किल्स को लेकर। ओके, तो थिएटर में रोने लग गए थे वो, अपने दोस्तों को सबको लेके गए, देखो मेरी मूवी आ रही है, मूवी आ रही है, और देखा तो बहुत ही छोटा सा रोल है उसके अंदर उसका, है ना। तो 1988 के अंदर ये मूवी आई थी सलाम बॉम्बे, 1988 की मूवी है ये, मीरा नायर के द्वारा बनाई गई थी। और ठीक है, इस मूवी ने भी बहुत पैसे कमाए थे और ये भी फाइनल राउंड के अंदर पहुंची थी, है ना। और कमाटीपुरा जो है बॉम्बे के अंदर रेड लाइट एरिया, उसकी स्टोरी है। और फिर तीसरी मूवी आई दोस्तों, वो थी आपकी लगान। लगान मूवी तो आप सभी लोगों ने देखी होगी आमिर खान की। ये आमिर खान की जिद के ऊपर बनी हुई मूवी थी। जावेद अख्तर साहब से लेकर काफ़ी लोगों ने, जो बड़े बड़े दिग्गज लोग हैं ना, उन सबने बोल दिया था कि यार कैसी पिक्चर बना रहे हो, ऐसी मूवी नहीं चलती इंडिया के अंदर, है ना। इंडिया में कि भाई क्रिकेट खेल रहे हैं आपस में, गाँव वाले जीत गए, ऐसी मूवी कौन देखेगा। लेकिन वो आमिर खान ने बोला कि मुझे मालूम है ये मूवी चलेगी, है ना। बहुत प्रॉब्लम आई, 50 डिग्री सेल्सियस पे गुजरात में शूटिंग हुई, आ, जो आशुतोष गोवारिकर थे उनके स्लिप डिस्क की प्रॉब्लम हो गई, है ना। क्रिकेट पूरी मूवी में किसी को खेलना ही नहीं आता था उसके अंदर, जितने भी एक्टर्स थे सबको सिखाया, कैच करने के लिए कभी कभी सौ सौ शूट जो है वो किए गए। बहुत ही बजट बहुत ऊपर चला गया, पैसे मांग मूंग के आमिर खान ने कैसे पिक्चर बनाई। तो बहुत ही अमेजिंग डेडिकेशन वाली पिक्चर थी और वो लगान जो है वो फाइनल में जाके पहुंची। और हो सकता था वो जीत भी जाती मूवी, लेकिन ऑस्कर की कमेटी के द्वारा बोला गया था कि भाई गाने वाने हटा दो, लेकिन आमिर खान ने गाने हटाने से मना कर दिया था, ये बोल के कि मैं मैंने भारतीय ऑडियंस के लिए मूवी बनाई है, इंडिया के लिए मूवी बनाई है, जहाँ पे हमारे लिए गाने बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं मूवी में। हॉलीवुड की मूवीज़ में आपने देखा होगा गाने होते ही नहीं है। तो छोटी करने के लिए बोला था लगान मूवी को, लेकिन आमिर खान ने डिनाई किया तो फाइनल तक पहुंची, लेकिन उसके बाद में फिर वो ऑस्कर नहीं जीत पाई क्योंकि मूवी बड़ी बहुत थी। तो ये तीन ही मूवी है जो कि ऑस्कर के अंदर फाइनल में आज तक पहुंची है। अभी रिसेंटली एक बहुत ही अमेजिंग मूवी आई थी साउथ इंडिया की सुपरस्टार की सूर्या की मूवी आई थी, जिसका नाम है जय भीम। इसके अंदर बताया गया कि किस तरीके से दोस्तों गांव के जो आ, जो अपने अंडर प्रिविलेज वर्ग है, कितनी परेशानियां जो कि होती है। तो ऑस्कर की दौड़ में 276 मूवीज़ की सूची जारी करी गई है, जिसमें दोस्तों जय भीम भी जो है वो शामिल है। ठीक है, इसके अलावा मलयालम फिल्मों के अभिनेता मोहनलाल की फिल्म है मरक्कर, वो भी इसके अंदर शामिल है जो कि करी गई है। ठीक है गाइस, तो अकेडमी <clears throat> पुरस्कार की शॉर्टलिस्ट हुई 276 फिल्मों के, के अंदर ये शामिल है। नाइन्टी फोर्थ अकेडमी पुरस्कार के नॉमिनेशन है जो कि यहाँ पे किए गए हैं। ठीक है, तो देखिएगा ये मूवी काफ़ी अच्छी है, आपको मिल जाएगी। ठीक है, आगे बात करते हैं जो कि है दोस्तों एक एक्सरसाइज को लेकर। रिसेंटली चाइना, रूस और ईरान तीनों ने मिलकर दोस्तों एक क्या नेवल एक्सरसाइज है जो कि यहाँ पे कंडक्ट करी है। आपको मालूम है आजकल क्या हो रहा है, रशिया और चाइना दोनों दोस्तों हम्टी डम्टी दोस्त बन रहे हैं और ईरान भी साथ में आ गया है क्योंकि तीनों का दुश्मन एक ही है जिसका नाम है <laughs> यूएसए। ठीक है, इसलिए तीनों जो है बोलते हैं ना दो, दो दुश्मन दो जो होता है वो दोस्त होता है, इस तरीके से इन्होंने आपस में मिलकर है जो कि ये काम किया है। ओके, आगे बात करते हैं, वॉलमार्ट ने भारतीय विक्रेताओं को कारोबार करने के लिए किया आमंत्रित। तो वॉलमार्ट ने दोस्तों भारतीय विक्रेताओं को जो है वो इन्वाइट किया है बहुराष्ट्रीय कंपनीज को कि वो अमेरिका में आके क्या कर सकते हैं, कारोबार कर सकते हैं। ठीक है, वो चाहते हैं कि 12 करोड़ से अधिक अमेरिकन खरीदारों की सेवा जो है वॉलमार्ट अवेलेबल करवाता है हर महीने। तो जो भी दोस्तों ऐसे रिटेल सेक्टर के लोग हैं, है ना, तो जो भारत पे सामान बेचते हैं उनको वॉलमार्ट के थ्रू जो है वहाँ पे काम करने के लिए आमंत्रित है, जो कि क्या है अच्छी बात है इंडिया के लिए भी, इंडियन मार्केट के लिए भी। 2027 तक जो है प्रत्येक वर्ष भारत से 10 अरब डॉलर तक का निर्यात करने का दोस्तों उसने प्रोजेक्ट है जो कि रखा है, यानी कि 10 बिलियन डॉलर तक का वॉलमार्ट वॉलमार्ट है जो कि क्या करना चाह रहा है, कोशिश कर रहा है। मतलब एक्चुअली के अंदर ये भी वही काम कर रहा है जो पहले East India Company, British East India Company किया करती थी। मतलब सारा फॉरेनर कंपनी वही काम करती है। हमारे भी अगर इंडियन कंपनी कोई फॉरेन में है तो वो भी ये काम करती है। क्या चाहते हैं कि इंडिया का सामान जो है हम लोग क्या करें, फॉरेन में जाके बेचें, है ना, और उसका प्लेटफॉर्म क्या हो, वॉलमार्ट, फ्लिपकार्ट, ये उसका प्लेटफॉर्म हो। समझ गए, हमारे लिए भी अच्छी बात है वैसे, है ना। हम भी चाहते हैं कि हमारा भी सामान ज़्यादा से ज़्यादा कोई जो है वो फॉरेन में बिके, फॉरेन में जो है ज़्यादा पैसे मिलते हैं, ज़्यादा, है ना, क्वालिटी भी जो है आप इम्प्रोवाइज़ करते हो, साइंस एंड टेक में आप पैसा लगा सकते हो, तो इसलिए वॉलमार्ट के द्वारा किया गया है। वॉलमार्ट की बात करें, बहुत ही बड़ी कंपनी है यार, ठीक है। तो वॉलमार्ट डिज्नी डिस्काउंट सिटी था पहले, 1962 में इसका फॉर्मेशन हुआ। सैम वॉल्टन करके एक थे जो कि इसके फाउंडर है। इसके अलावा यूएस में इसका हेडक्वार्टर है, ग्रेग करके इसके चेयरमैन है और मैकमिलन करके अभी इसके सीईओ है जो कि बने हुए हैं। आप देख सकते हैं नेट इनकम भी देखोगे तो तेरह बिलियन डॉलर के इसके नेट इनकम है। और सबसे बड़ी बात क्या है, इसकी जो फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा ओनरशिप अभी इनके परिवार के पास में ही है, है ना। तेईस लाख लोग हैं जो कि पूरी दुनिया में काम करते हैं। आगे बात करते हैं, एशिया का सबसे बड़ा बायो सीएनजी प्लांट कहाँ पे लगाया जा रहा है, इंदौर के अंदर है जो कि लगाया जा रहा है। यहाँ पे हर रोज साढ़े पाँच सौ टन जो आपका लिक्विड जो आपका वेस्ट होता है ना, उसको क्या किया जाएगा, बायो सीएनजी के अंदर कन्वर्ट है जो कि किया जाएगा। बहुत ही बड़ा बढ़िया इनिशिएटिव है। आपको मालूम है इंदौर सिटी पिछले चार साल से लगातार स्वच्छ भारत की रैंकिंग के अंदर नंबर वन के ऊपर है, समझ गए। बहुत ही बहुत ही अमेजिंग जो है काम है जो कि आपकी म्यूनसिपैलिटी के द्वारा किया गया है। और अब ये नेक्स्ट लेवल पे आ चुके हैं, साफ सफाई हो चुके हैं, डस्टबिन वस्टबिन सब हो चुके हैं। अब आप बात आती है आपके ओडीएफ प्लस के ऊपर। मैंने बताया था ना, एक ओडीएफ रैंकिंग होती है, एक ओडीएफ प्लस होती है, एक ओडीएफ प्लस प्लस होती है। तो प्लस प्लस वाले के अंदर क्या है कि आपके वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम कैसा है शहर के अंदर, है ना, उसको आप कैसे मैनेज करते हो, उसको कैसे आप आ, वापस से रीयूज करते हो, उसके ऊपर काम होता है। तो ये उसी लेवल के ऊपर जा चुके हैं। तो अट्ठारह हज़ार के जी बायो सी एन जी जो है ये लोग बनाएंगे और उसको फिर कहाँ कहाँ पे काम करेंगे, सी एन जी को कहाँ पे काम में लेंगे, ये लेंगे कहाँ पे, उसको आपके बसेस के अंदर काम में लेंगे, ठीक है। तो अभी क्या होता है, एलपीजी काम में लेते हो, सीएनजी काम में लेते हो, लेकिन बायो सीएनजी और भी अमेजिंग इनिशिएटिव है, एक ऑल्टरनेटिव फ्यूल इफिशिएंट सिस्टम है जो कि बनाया जा रहा है।
ठीक है, आगे बात करते हैं आईईए के इलेक्ट्रिसिटी मार्केट रिपोर्ट को लेकर। तो इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने क्या किया, रिलीज किया 2022 का edition bio annual electricity market report की दुनिया में इलेक्ट्रिसिटी के कितनी रिक्वायरमेंट है। तो देखो भाई, हम तो बात कर रहे हैं 2050 तक नेट जीरो जो है वो टारगेट रखें, नेट जीरो इमिशन टारगेट 2050 तक। लेकिन रिपोर्ट में ये बताया गया है कि अभी भी फॉसिल फ्यूल से इलेक्ट्रिसिटी डिमांड को ज़्यादा है जो कि किया जा रहा है। ग्लोबल इलेक्ट्रिसिटी डिमांड जो है वो 6% बढ़ गई 2021 के अंदर, है ना, और इसके अंदर ठीक है इंटेंसिटी ज़रूर कम हो गई है, लेकिन डिमांड जो है वो ज़रूर आगे बढ़ गई है। और इसके अंदर कोल से जो इलेक्ट्रिसिटी बनाते हो वो 9% बढ़ गया है। रिन्यूएबल एनर्जी से 6% बढ़ा है, लेकिन कोल से 9% बढ़ा है, जिसमें इंडिया और चाइना सबसे ज़्यादा कोल से दोस्तों इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड हम लोग ही है जो कि पूरा कर रहे हैं, है ना। गैस फायर्ड जनरेशन 2% इंक्रीमेंट है। ओके, तो जिस तरीके से हमें चाहिए कि हम 14% कम करें इमिशन हर साल, लेकिन 7% के आसपास ही जो है वो इमिशन का टारगेट पूरा होगा अगर इस तरीके से चलेंगे तो। ठीक है गाइज, चलिए तो आप देख सकते हैं नेट जीरो मूवमेंट को लेकर कंट्रीज को ज़रूरत है कि कोल को कम काम में ले, लेकिन अभी भी जो है वो ज़्यादा ही काम में ले रहे हैं। ठीक है, 55% डिक्रीज जो है वो सेक्टोरल इमिशन की ज़रूरत पड़ेगी 2030 तक, अगर हमें 2050 तक नेट जीरो का टारगेट पूरा करना है तो। आईईए इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी की शुरुआत 1974 के अंदर हुई थी, ओईसीडी के फ्रेमवर्क के बाद में। ऑटोनोमस इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, काम करती है एनर्जी के ऊपर, सिक्योरिटी के ऊपर, एनवायरनमेंट के ऊपर। पेरिस में इसका हेडक्वार्टर है। 2017 में इसको लॉन्च है, जो कि इंडिया इसका मेंबर है जो कि बना। उसी प्रकार से एक और है जो कि एटॉमिक एनर्जी के ऊपर काम करती है, उसका नाम है इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, वियना के अंदर है। आगे बात करते हैं मई 2022 security concern in Chinese application. देखो भाई, सिंपल सी तरीके से समझाता हूँ आपको बात क्या है कि चाइनीज ओलंपिक एप्लीकेशन है जो कि बनाई गई, जिसका नाम है मई 2022। अब दुनिया की जो वेस्टर्न कंट्रीज उन्होंने ये बोला कि चाइनीज एप्लीकेशन काम में मत लेना, क्योंकि चाइनीज लोग आपको ट्रैक करेंगे, आपकी सारी पर्सनल इन्फॉर्मेशन, सारा डेटा, कहाँ पे जाते हो, क्या करते हो, सारी जानकारी जो है चाइनीज के पास पहुँच जाएगी। तो अगर आपको मोबाइल फ़ोन चाहिए तो आप हमसे डिवाइस लेके जाओ, ये अमेरिका और यूरोपियन कंट्री ने बोला है। अगर आपको कहीं घूमना है तो आप अपना मोबाइल फ़ोन घर पर रख के लेके जाओ। कोई भी डेटा अगर आप काम में ले रहे हो तो क्या करो, आप उसको इरेज करो। ओलंपिक में जाने और आने के पहले सारा डेटा जो है वो इरेज करके जाओ, क्योंकि चाइनीज़ लोग जो है वो आपके वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क है ना वो इंस्टॉल करके मतलब आपके डिवाइसेस में जो उनके वहाँ पे चलता है उस, उससे पता करेंगे। तो यूएस ये बोल रहा है कि भाई हमसे आप अलग से डिवाइसेस लेके जाओ, लेकिन चाइनीज़ एप्लीकेशन और चाइनीज़ सामान को काम में मत लो, क्योंकि अगर लोगे तो आप धरे जाओगे <laughs> और आपका आना वापस मुश्किल हो जाएगा। तो ब्रिटिशर्स ने भी दोस्तों यही बात बोली, स्वीडिश कमेटी ने भी यही बात बोली, सभी लोग जो है वो साइबर क्राइम को मॉनिटर करने के लिए, ध्यान रखने के लिए ऐसा कहा गया है। आगे बात करते हैं आरबीआई के स्पेशल रेपो ऑक्शन को लेकर। तो आरबीआई ने दोस्तों देखो क्या होता है, मार्केट में लिक्विड मनी ज़्यादा होता है ना, है ना, तो इन्फ्लेशन बढ़ने के चांस होते हैं, क्योंकि आपके वैल्यू जो है आपके आपकी प्राइस की वैल्यू कम हो जाती है। मान लो सभी के पास एक एक करोड़ रुपए है, है ना, तो क्या हो जाएगा, आपके वैल्यू कम हो जाएगी ना एक एक करोड़ की, तो सामान की वैल्यू जो है वो बढ़ाई जाएगी। फिर जो आपकी पाँच रुपए की आती है उसको पाँच हज़ार का किया जाएगा, पाँच लाख रुपए का किया जाएगा। तो ज़्यादा लिक्विड होना भी मार्केट के लिए बहुत ख़राब होता है। अगर ज़्यादा लिक्विड हो जाता है तो फिर आरबीआई नॉर्मली ये करता है कि जो रिवर्स रेपो रेट है वापस से मार्केट से पैसा खींचने की कोशिश करता है। तो वो बैंकों को बोलता है तुम्हारे पास एक्सेस पैसा जो है ना वो मुझे वापस दो, मैं तुम्हें इसके बदले बॉन्ड देता हूँ। ये नॉर्मल तरीका होता है। लेकिन अभी क्या हो रहा है कि आरबीआई ने दूसरी स्ट्रेटेजी अपनाई है कि ये रेपो रेट है ना उसको बढ़ा रहे हैं। रेपो रेट से क्या होता है कि bank लोन लेते हैं, अगर मैं रेपो रेट को बढ़ा दूंगा तो bank लोन लेना कम कर देंगे, लोन लेना कम कर देंगे तो मार्केट में जो लिक्विड मनी है वो भी कम हो जाएगा। तो इसलिए इन्होंने नई तरीका अपनाया जिसको बोलते हैं V triple R, variable rate reverse repo operations. समझ गए मेरी बात? इसके बजाय इन्होंने क्या किया है, वेरिएबल रेपो रेट ऑपरेशन के ऊपर ये लोग आ गए हैं। रेपो रेट बढ़ा रहे हैं ताकि bank कम लोन लेंगे, कम लोन लेंगे तो क्या होगा, आपके मार्केट में लिक्विड कम पहुंचेगा। तो हर दिन तो वैसे ज़रूरत तो सिक्सटी फाइव थाउजेंड करोड़ की होती है, लेकिन आरबीआई इस बार पचास हज़ार करोड़ एक दिन के अंदर ही है जो कि दे रहा है। कट ऑफ रेट इन्होंने फोर पॉइंट जीरो सिक्स रख दी है, ओके, जो कि चार परसेंट से ज़्यादा है। तो ये इनके द्वारा दोस्तों किया गया है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि वी ट्रिपल आर क्या होता है। ये तो वो है रिवर्स रेपो रेट है, पैसा स्क्वीज करना, और लेकिन अभी इन्होंने क्या किया है, variable rate repo rate repo, जो रेपो रेट ऑपरेशन है ना उसके ऊपर काम कर रहे हैं। समझ गए मेरी बात? तो इतनी सी बात आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है कि कुल मिला के ये स्ट्रेटेजी अपनाई जाती है जब आपके लिक्विड मनी को आपको रोकना हो। डिजिटल गवर्नमेंट मिशन एक और लॉन्च किया गया मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के द्वारा। ये क्या चाहते हैं, सिटीजन्स को गवर्नमेंट की सर्विस देना चाहते हैं, किसके द्वारा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के द्वारा, डिजिटल गवर्नमेंट मिशन। ठीक है, ये एक ऑटोमेटिक प्रोसेस बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि कोई स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर रहा है तो उसको अलर्ट भी मिल जाए, उसको नोटिफिकेशन भी मिल जाए, है ना। आपको फूड ग्रेन चाहिए पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम से तो उसका भी एक्सेस मिल जाए, ड्राइविंग लाइसेंस। दिल्ली के अंदर ये किया गया है, आपको मालूम है। दिल्ली गवर्नमेंट ने क्या किया, सारी सेवा आपको घर के ऊपर मिलेगी, सरकारी चिंता मत करो। ठीक है, बहुत ही बढ़िया इनिशिएटिव है। तो ये सेंट्रल लेवल पे भी इंप्लीमेंट होना चाहिए, तो इसलिए ये डिजिटल गवर्नमेंट मिशन है जो कि लॉन्च किया गया। होपफुली ये जिस तरीके से बोला गया है वो लॉन्च भी हो जाए, जैसे कि आपके इनकम टैक्स सर्टिफिकेट है, पासपोर्ट, लैंड रिकॉर्ड है ना, ये सारे के सारे सुविधाएं आपको घर पे मिल जाए। तो इसको लेकर ये चीज़ें लॉन्चिंग है जो कि करी गई। इसके अलावा current affairs शॉर्ट्स की बात करें तो जेनावी फर्स्ट इंडियन जिन्होंने कम्पीट किया नासा के प्रेस्टिजियस प्रोग्राम को, ये बात आपको ध्यान रखनी है। जानवी एक यंग गर्ल है आंध्र प्रदेश के, जिन्होंने रिसेंटली नासा का international air and space programme है जो कि कंप्लीट किया कैनेडी स्पेस सेंटर के अंदर। ठीक है, ये फर्स्ट इंडियन वुमेन है। चंचल कुमार को एमडी बनाया गया N I N H I D C L का, मतलब national highway and infrastructure development corporation limited, उसका इनको क्या बनाया गया है, एमडी बनाया गया है। ब्रिक्स शेरपा की मीटिंग हुई 2022 की, चाइनीज चेयरमैनशिप है यहाँ पे, चाइनीज की चेयरमैनशिप के अंदर। ओके, इसके अलावा वर्ल्ड के ओल्डेस्ट लिविंग मैन, उनका नाम था सातु सातुर्नीनो, उनकी 112 साल की उम्र के अंदर मृत्यु हो गई। तो 112 साल का आदमी पूरी दुनिया में सबसे ओल्डेस्ट माना जाता है दोस्तों। स्पेन में इनका जन्म हुआ। इन रा प्रोजेक्ट इंडिया की, देखो इंडिया की जो रेटिंग और रिसर्च एजेंसी है उसने प्रिडिक्ट किया है कि इंडिया की जो ग्रोथ फोरकास्टिंग है 2022-23 के अंदर वो 7.6% होगी। ठीक है, फिंच ग्रुप के द्वारा इसको ओन किया हुआ है इंडिया रेटिंग एंड रिसर्च को। ये क्या करती है, आपके रेटिंग्स को बताती है। वैसे विजय शेखर शर्मा को एम्बेसडर बताया गया है internet panel on language UASG का। यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस स्टीयरिंग ग्रुप एक है ना, जिसमें कई सारे इंडस्ट्री लीडर्स हैं, तो उसके अंदर जो एम्बेसडर बनाए गए हैं अभी वो विजय शेखर शर्मा को, जो पेटीएम के फाउंडर है, उनको बनाया गया है। दिलीप को नए चेयरमैन फीको के बनाया गया है, इंडियन फार्मर्स फर्टिलाइजर्स कोऑपरेटिव, इसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है जो कि बनाया गया है दिलीप सांघवी को। वोकेबलरीज की बात करें, कोएर्जन का मतलब होता है जबरदस्ती कोई काम करवाना, स्टॉल का मतलब होता है किसी चीज़ को रोकना, पॉम्पेसिटी का मतलब होता है जब आप दिखावा बहुत ज़्यादा करते हो किसी चीज़ का, ठीक है। आगे बात करते हैं, नार्सिसिस्ट का मतलब होता है जब आप बहुत ज़्यादा ईगो आप में होता है ना, ईगोइस्टिक होते हो उसको कहते हैं। ठगिश का मतलब है खूंखार व्यक्ति, बारबेरियन। एम्बोल्डन का मतलब होता है किसी को एंकरेज करना, कॉन्फिडेंस देना उसको कहते हैं, ठीक है। तो ये था आज का आपका इंपॉर्टेंट सेशन। अगर आपको Unacademy पे किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है तो आप इस तरीके से रेफरल कोड BHU10 या bhunesh लगा सकते हो, आपको 10% ऑफ मिल जाएगा। स्टार्टिंग जीके के ये कोर्स है जो कि मैं अभी आपके लिए लेके आया हूँ, आप ज्वाइन कर सकते हो। Smile for society dot O R G की वेबसाइट पर जाके एक बच्चे के एजुकेशन में आप स्पॉन्सर कर सकते हैं, स्पॉन्सर है चाइल्ड एजुकेशन में जाके। आज का पहला सवाल है, फर्स्ट एकमात्र इंडियन क्रिकेटर जो ICC women T twenty team of the year के अंदर शामिल है। नेक्स्ट है, कौ-, कौन से नेशन ने वॉरशिप ब्रायन जो है मुंबई के अंदर लॉन्च किया? कौन से तीन राज्य 21 जनवरी को स्टेट, स्टेटहुड डे है जो कि मनाते हैं? रोबोटा यंगेस्ट प्रेसिडेंट बने कौन सी इंस्टीट्यूशन की? तो ये था आज का आपका इंपॉर्टेंट सेशन गाइस। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं कल वापस। Thank you everyone, good bye and have a nice day.